नाइन और टेन, हम इन्हीं का यूज़ करते हैं, चैप्टर नंबर नाइन और टेन, है ना। इसके अलावा नाइन नंबर अगर आप यूज़ करोगे तो बहुत स्ट्रांग होगा, है ना? अगर वो यूज़ कर रहे हो ना तो एंट्री लेने में बहुत मुश्किल आपको आनी नहीं है। तो कुल मिलाकर के हायर और लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग्स और कैसे लेवल स्ट्रॉन्ग है, किस तरह से हम लोग एंट्री लेंगे, सारी चीज़ें आपको मालूम है। ओके, अब मंडे से होगा ट्रेड एग्जीक्यूट। ट्रेड एग्जीक्यूशन में कौन कौन सी ऐसी ऐसी चीज़ें जो कि हमें ध्यान रखनी है, तो कुछ रूल्स हैं, ये रूल्स कभी आप ब्रेक नहीं करोगे। जैसे कि सबसे पहला entry, stop loss. Next week के लिए क्या काम होगा अपना एंट्री लेने के लिए, तो सिंपली हम लोग ये सिस्टम यूज़ करने, ये वाला सिस्टम यूज़ करेंगे, ठीक है। <clears throat> एसएल में हम लोग यूज़ करेंगे स्विंग, आपका क्या हो सकता है, स्विंग हाई और लो, कोई भी स्विंग हाई और स्विंग लो हो सकता है। ये हमारा स्टॉप लॉस होगा। टारगेट बेसिकली जो हम इसके अंदर लेकर के चलेंगे अपना, क्योंकि फर्स्ट वीक है तो सिंपली हमें सिर्फ वन इस टू टू चाहिए, इसके ऊपर हम लोग कुछ करेंगे नहीं। जैसे ही आपको वन इस टू टू मिलेगा आप ट्रेड क्लोज कर दोगे आप। नेक्स्ट वीक से फिर हम लोग थ्री और फोर के लिए जाएंगे, लेकिन क्योंकि फर्स्ट वीक है तो बहुत बड़ा स्ट्रेचेबल टारगेट हम नहीं देंगे, क्यों वन इस टू टू पर ही आप बुक कर लोगे और नेक्स्ट वीक से फिर हम लोग वन इस टू थ्री और फोर के लिए जाएंगे। इसके बाद में ये हो गया, और क्या था, स्टॉप लॉस में एक चीज आएगी आपकी, should be less than zero point four, और अगर कोई भी स्टॉक मॉर्निंग में आपका वन पॉइंट फाइव और टू परसेंट तक अगर मूव हो चुका है, या आप ये मान करके चलो more than one point five percent, more than one point five percent अगर मूव हो चुका है, मूव हो चुका है, तो वी विल नॉट ट्रेड. कोई भी स्टॉक अगर वन पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा मूव हो गया तो फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। ऐसा होता कब है, देखिए मॉर्निंग में आप देखोगे कि कुछ कैंडल्स बड़ी बड़ी फॉर्म हो जाती हैं, तो ऐसे स्टॉक को हम ट्रेड नहीं करेंगे। एक तरह से when not to more than one point five percent का मूव अगर आपको किसी भी स्टॉक में ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले मिल रहा है तो आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। इसके बाद में शुरुआत में ही मॉर्निंग में ही आप देख रहे हो कि दो या तीन कैंडल्स बड़ी बड़ी फॉर्म हो गई हैं और उनका सारा का सारा मूव मिला करके आपका वन पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा हो रहा है, तो हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे।
आफ्टर दैट कुछ कुछ स्टॉक्स में आप देख रहे होगे कि दो या तीन कैंडल्स नहीं, सिर्फ एक ही कैंडल बड़ी सी बनेगी और स्टॉक पूरे दिन साइड में हो जाएगा। जैसे H D F C bank है, बहुत अच्छी किस्मत होती है, मतलब बहुत सही जगह पर आपको अगर वो स्टॉक मिल गया तो मूव हो जाएगा, अदरवाइज अगर आपने सही जगह पर सही दिन अगर उसको ट्रेड नहीं किया तो बहुत हद तक चांस है कि वो स्टॉक 0.2, 0.1, 0.3, 0.3% की कैंडल तो आपको बहुत कम मिलेगी। छोटी छोटी कैंडल बनाएगा 0.15%, 0.10% या 0.05%, इतनी बड़ी बड़ी कैंडल्स उसके अंदर बनती है, बिल्कुल महीन महीन छोटी छोटी कैंडल। इस तरह के स्टॉक्स को ट्रेड करने से हम लोग थोड़ा सा बचते हैं। अब अगर H D F C bank के अंदर आप वन परसेंट की ही कैंडल शुरुआत में देख रहे हो कि बन गई है तो फिर हम उसको ट्रेड नहीं करेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ना, ये वन पॉइंट फाइव परसेंट का जो रूल है अपना, ये ब्रेक करना पड़ेगा हम लोगों को, क्योंकि H D F C bank के अंदर अगर हम स्टॉक वाइज सिर्फ फिक्स्ड होकर के अगर H D F C bank को ही देखते हैं तो फिर वन परसेंट से ज़्यादा अगर वो स्टॉक मूव हो जाएगा तो भी हम ट्रेड नहीं करेंगे। ध्यान रखिए, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, ट्रेड एग्जीक्यूट करते समय इसी वजह से हम लोगों का एसएल जाता है। ये जो ट्रेड अगर सही नहीं आ रहा तो यही छोटी छोटी वजह होती हैं। ठीक है, एक और चीज़, डेली टाइम फ्रेम पर मास्किंग नहीं होनी चाहिए। अब ये मास्किंग क्या होती है? छुपा लेना, मास्क कर लेना किसी कैंडल को। एक छोटी कैंडल और एक ये बड़ी कैंडल। प्रीवियस डे की कैंडल को अगले दिन बनी कैंडल ने अगर पूरी तरह से मास्क कर लिया है तो फिर हम नेक्स्ट डे ट्रेड नहीं करते हैं, हम अवॉइड करते हैं ट्रेडिंग। नेक्स्ट डे हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। ये नहीं, ये ट्रेड नहीं करने के पीछे जो लॉजिक दिया जाता है कि क्यों नहीं करना है, क्योंकि अगले दिन प्राइस का जो मूवमेंट है वो कंफर्म नहीं होता है, क्लियर नहीं होता है, क्योंकि प्रीवियस डे के हाई को भी इसने ब्रेक किया और लो को भी ब्रेक किया है, तो यहाँ पर ऑलरेडी ट्रेंड कंफर्म नहीं है। प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा सकता है या फिर डाउन साइड की तरफ जा सकता है, क्लियर नहीं है, तो फिर हम ट्रेड नहीं करते। किसी भी दिन अगर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो और उसके पहले आपको इस तरह के मूवमेंट्स देखने को मिल जाए तो इसका मतलब कि आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे नेक्स्ट डे, ये ध्यान रखना, ट्रेड नहीं किया जाएगा। ओके, अब आ जाता है मनी मैनेजमेंट। मनी मैनेजमेंट में क्या है, रिस्क इसके अंदर हम लोग फिक्स करके चलते हैं अपना। पर ट्रेड हम जो लेंगे इसके अंदर फिफ्टी रुपीज़ का होगा मेरा, पचास रुपये से ज़्यादा रिस्क मत लेना, ये कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करता है। पचास से कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा कर सकते हो आप, पचास रुपये से कम मत करना।
ये पॉकेट की कैपेसिटी है आपकी। हो सकता है किसी की पॉकेट कैपेसिटी पचास रुपये हो और यही पचास रुपये समीर पाँच सौ का कर देंगे, सतीश ढाई सौ का कर देंगे, शेर गुरंग दो सौ का कर देंगे। इसी तरह से ये चेंज ऐसा नहीं है कि पचास अगर हम बोलें तो फिर पचास से ज़्यादा ही होगा नहीं, हो जाएगा, लेकिन पचास से कम मत करना। पर ट्रेड रिस्क फिफ्टी रुपीज से लेस देन फिफ्टी नहीं होना चाहिए। ये है क्या एक्चुअली? यहाँ पर सिर्फ हम इसलिए ये बात बोल रहे हैं ताकि ये आपका फिक्स, फिर आगे जितने भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट करोगे उससे कम नहीं होना चाहिए, ना ही उससे ज़्यादा होगा। अगर आपने फर्स्ट डे फर्स्ट ट्रेड में ढाई सौ रुपये का रिस्क लिया तो फिर आप उसको कम नहीं करोगे और उसको ज़्यादा भी नहीं करोगे। तो इसलिए जो फर्स्ट ट्रेड में आप रिस्क लोगे उसको बहुत सोच समझ कर लेना। अगर आपने हज़ार रुपये का रिस्क ले लिया तो रूल्स के अकॉर्डिंग आप उसको एक ग्यारह सौ नहीं करोगे और नौ सौ नहीं कर सकते। हज़ार मतलब हज़ार, दस पंद्रह रुपए का ऊपर नीचे चलेगा, हज़ार रुपए का अगर है और पचास रुपए का मान के चलें तो पाँच पाँच छः रुपए का ऊपर नीचे वो चलेगा। हो सकता है किसी दिन आप स्टॉक को ट्रेड करो, पचास रुपए का रिस्क अगर आपने रख रखा है तो ग्यारह या बारह स्टॉक आ जाए, तो दो चार पाँच रुपये ऊपर नीचे हो जाएगा। लेकिन पचास का मतलब ये नहीं कि फिर आप साठ सत्तर और चालीस और तीस कर लो। जो भी रिस्क फर्स्ट ट्रेड में होगा वो फिक्स होगा। ये एक चीज़ हो जाएगी कि पर ट्रेड आपका रिस्क फिक्स होगा और जितने रुपए का आपका रिस्क होगा, अगर आपने पचास रुपए का रिस्क लिया है तो उसको हम इंटू टू कर देंगे। ये क्या निकल आएगा अपना टारगेट। पचास का रिस्क है, सौ रुपए का प्रॉफिट लेकर के हम बाहर से निकले। इतनी सी ये चीज़ है, इसको याद रखना। ये मैनेजमेंट है। ये ये जो पूरा आपका आ, क्या बोलते हैं टारगेट चलेगा ट्वेंटी ट्रेड्स का होगा। टोटल हम लोगों को बीस ट्रेड एग्जीक्यूट करने हैं, दो से ज़्यादा नहीं, दो से कम में दो ट्रेड आपको करने ही करने हैं। और पर ट्रेड रिस्क जो आपका रहेगा वो पचास रुपए का फिक्स है। पर डे फिफ्टी रुपीज़ का रिस्क, पर डे दो ट्रेड। इस तरह से अगर हम लोग देख रहे हैं तो पर डे का जो हमारा रिस्क निकल के आ रहा है वो है हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ का रिस्क हो जाएगा। अब हंड्रेड रुपीज़ के रिस्क को हम लोग ये याद रखिएगा, इसको ये फिक्स करके रख लेना, क्योंकि जितना भी हम लोग लॉस करते हैं या जो भी नुकसान करते हैं ना मार्केट में, सिर्फ इन रूल्स को नहीं फॉलो करने की वजह से होता है। हमारा कोई भी ट्रेड आप देख लो, अभी इधर छः महीने साल भर से हम जितना भी कर रहे हैं वो तीन हज़ार पर तीन हज़ार का रिस्क मेरा फिक्स होगा। उससे पहले जो हम करते थे मेरा टू थाउजेंड का रिस्क फिक्स है। शुरुआत के जब वीडियो आप देखोगे तो दो हज़ार का रिस्क हमारा फिक्स होता था, फिर हमने तीन कर दिया। अब ये बढ़ करके पाँच हज़ार तक जाएगा। पाँच हज़ार का जब हम अपना कंटिन्यू कर लेंगे तब फिर हम ऑप्शन में जाएंगे धीरे से। अभी लेकिन हम इतने छोटे से रिस्क के साथ हम ऑप्शन में नहीं जाएंगे, तो पर डे का रिस्क हमारा हंड्रेड रुपीज़ का हो जाएगा। ओके, इस तरह से अगर हम देख रहे हैं और अगर हमको 20 दिन ट्रेड बीस ट्रेड एग्जीक्यूट करने हैं तो क्या हो जाएगा, fifty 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 into twenty is equal to, आप ये मान करके चलना अगले दस दिन तक, दो वीक का ही पूरा प्रोजेक्ट है, टू वीक्स का, अगले दस दिन आपको हजार रुपए का, अगले दस दिन में आपको हज़ार रुपए का लॉस कर देना, ये मान के चलना कि हमको लॉस होगा। और ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं कि मान के चलना लॉस होगा, आपको बचाना नहीं है ये पैसा, गया तो गया। एक रुपये, एक बार अगर आपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया तो वो गया। हम पचास रुपए का रिस्क लेने के बाद में ये नहीं सोचेंगे कि प्राइस धीरे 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 करके नीचे आ रहा है, ये क्या पंद्रह रुपए का लॉस, बीस का लॉस, पच्चीस, तीस, तीस का लॉस हो गया, चलो बीस बचा लेते हैं, बचाना नहीं है, जाने दो, बीस भी जाने दो। एक बार अगर आपने एंट्री ले ली, आफ्टर निकलने की सिर्फ दो जगह होती हैं, एक तो एसएल, इसके अलावा अगर आप कहीं किसी भी जगह से निकल रहे हो, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपने गड़बड़ कर दिया है। और आपके पीएनएल के ऊपर यही पॉइंट्स, ये ये हरकत ही इफेक्ट कर देती है बस। तीसरी जो जगह होती है, जैसे कि वो निकालता है ब्रोकर, ये ब्रोकर निकालेगा आपको, ये प्राइस फिक्स नहीं होता है। बहुत रेयर कंडीशन में ऐसा होगा कि हमने एंट्री ले ली है और हम निकल रहे हैं, बहुत रेयर केसेस में ऐसा यूज होता है। मान लीजिए हमें कहीं जाना पड़ गया, बंद है, अब हम नहीं देख रहे हैं कि क्या हो रहा है क्या नहीं, तो और ट्रेड हमने उससे पहले लगा दिया। अब आप नहीं चाहते हो कि हम स्टॉप लॉस या टारगेट का वेट करें, तो आप आपने तुरंत अपनी पोजीशंस को ऑफ कर दिया, स्क्वायर ऑफ किया, उसके बाद आप निकल गए। तो ये तो ये रेयर कंडीशन में होता है। या फिर आप लास्ट तक वेट करो, प्राइस आपका टारगेट तक पहुंचा ही नहीं, नहीं उसने स्टॉप लॉस हिट किया है, और आप लास्ट तक वेट करो, क्या करें कि प्राइस वहां तक जाएगा नहीं जाएगा, और मार्केट भी क्लोज होने वाली है, अब मजबूरी है कि आपको बीच में निकलना पड़ेगा। तो ये भी रेयरली होता है, अक्सर हमारे साथ होता है ऐसा, सॉरी अधिकतर हमारे साथ ऐसा होता है। Last trade H D F C bank का हमने किया था, नहीं निकल पाया हम आखिरी तक, प्राइस सेवन जीरो तक पहुंचा तो वहां पर हम नहीं निकले, हमने ऑर्डर लगाया, वो ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ प्राइस, क्योंकि तो फिर दोबारा वहां तक नहीं गया, फिर नीचे फिर ब्रोकर ने हमको निकाला। और कई बार होता है कि ये आपका टारगेट पॉइंट है, प्राइस यहाँ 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 ऐसे ऐसे करके ट्रेड कर रहा है, ट्रेवल कर रहा है, और यहीं पर इसने तीन दस कर दिए, तीन पंद्रह हो गए। अब क्या करें, फिर हमें यहीं पर निकलना पड़ेगा बीच में। तो ना तो टारगेट मिला ना ही हमको स्टॉप लॉस मिला, हम बीच में निकले। ये कुछ कंडीशंस बनती हैं। अगर इस तरह की सिचुएशंस नहीं है तो फिर आप बीच में फिर कहीं निकलोगे नहीं। स्टॉप लॉस हो गए, टारगेट्स और रिस्क, हाँ मनी मैनेजमेंट करके चलना। अभी जो चीज़ हमने बताई कि फर्स्ट जो आप अपना रिस्क रख लोगे वो फिक्स हो जाएगा, फिर वो चेंज नहीं होगा। अब सबसे मेन चीज़ क्या होता है ना, हम लोग एक एक्सेल फाइल बनाते हैं। इस एक्सेल फाइल में सब कुछ होता है। सब कुछ का मतलब कि पूरे दिन में जो भी एक्टिविटी आप करोगे इसमें वो सारी एक्टिविटी आपको फिलअप करनी है। जैसे कि कुछ कॉलम्स आप बना लोगे। सबसे पहले डेट आती है, डेट के बाद में स्टॉक नेम आएगा, जो रीजन रहेगा आपका ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, करने का बेसिकली उसको यहाँ पर लिखते हैं। ये सारी चीज़ें तो सिंपल है, समझ में आ रही होंगी। एक तो डेट हो जाएगी ट्रेड एग्जीक्यूट करने की, जिस दिन आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे अपना वो डेट सिंपली, स्टॉक का नाम, एंट्री कितने पर ली, स्टॉप लॉस कितने पर लगाया, टारगेट क्या मिला, क्या आपका टारगेट है। इसके बाद में रिस्क आपका कितने रुपए का था, आरआर कितना निकला, वन इस टू टू मिला है, one is to one point five मिला है, वन इस टू वन मिला है, one is to zero point five मिला है।
जो भी रहा हो, उस ट्रेड के अंदर आपने प्रॉफिट कितने रुपए का किया है, अगर प्रॉफिट किया है तो, या फिर अगर आपने लॉस किया तो फिर आपने लॉस कितने का किया है। फिर आपका आता है trade reason behind trade execution, reason behind trade execution. Trade execute करने के पीछे का रीजन क्या था, लीजिए। और डीएम क्या है, ये डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग आपकी, कितने रुपए पर आप, कितने रुपए पर आपने डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग की है। ये इसलिए क्योंकि ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बाद में अगर अगले ही दिन आप खुद उस ट्रेड को एनालाइज करोगे तो आप भूल जाओगे कि इस ट्रेड के अंदर एक्चुअली हमने किया क्या है। और यहाँ पर प्रॉफिट और लॉस के कॉलम्स अलग-अलग बनाना, एक ही में मत बना देना, एक में बना दोगे तो गड़बड़ हो जाएगा, वरना फिर प्रॉफिट वो क्या होता है इसका कि प्रॉफिट जितना भी हुआ है उसको ऐड कर लेते हैं हम लोग, लॉस जितना हुआ है उसको जोड़ लेंगे, और जो भी ज़्यादा होगा, अगर प्रॉफिट ज़्यादा है लॉस कम तो प्रॉफिट से लॉस को माइनस कर देंगे, अगर लॉस ज़्यादा है प्रॉफिट कम तो लॉस से प्रॉफिट को माइनस कर देंगे। तो एक आपका पूरे, पूरे वीक एक वो निकल आता है, एक ओवरव्यू निकल आता है। रीजन बिहाइंड ट्रेड एग्जीक्यूशन में क्या है कि आप डेली टाइम फ्रेम पर मार्किंग करो, उसमें क्यों आपने पर्टिकुलर स्टॉक को बाई किया, क्यों किया ऐसा, जो ओवरऑल जो आपकी एनालिसिस होती है ना, क्योंकि ये वाला कॉलम सबसे ज्यादा जगह खाता है कि हमने डेली टाइम फ्रेम पर अपनी फर्स्ट सितंबर की एक कैंडल देखी, फर्स्ट सितंबर के आगे एक दो तीन चार दिन से मार्केट रुकी हुई है, अचानक से प्राइस ने ब्रेकआउट कर दिया था अपसाइड की तरफ। आफ्टर ब्रेकआउट हमने देखा कि प्राइस ब्रेकआउट करने के बाद वापस हमारी रेंज के अंदर आ गया और हायर टाइम फ्रेम के लेवल जो फर्स्ट सितंबर की कैंडल थी उसी कैंडल के हाई से प्राइस अपना सपोर्ट ब्रेक करने लग गया नीचे की तरफ। दैट्स वाई हमने यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन अपनी बनाई। ये लिखना पड़ेगा आपको, अब ये सही है या गलत, ये मार्केट को छोड़ दो, मार्केट के ऊपर छोड़ दो। इसके अलावा और कोई काम नहीं करना है, कोई काम नहीं होगा। अभी हमने आपको क्या बताया, हायर टाइम फ्रेम और lower sorry higher time frame की मार्किंग आपको किस तरह करनी है, उनके सारे मेथड्स आपको मालूम है। एंट्री कैसे लेनी है, चैप्टर नंबर नाइन और टेन आपके पास है। स्टॉप लॉस, एंट्री, टारगेट, जहां पर भी आप लगाओगे 0.5 और 0.4% से ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे। टारगेट के लिए जितना आपका स्टॉप लॉस आएगा उसका जस्ट डबल आप अपना टारगेट लगा दोगे। और सब कुछ करने के बाद जब ट्रेड आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा तो ये सारे कॉलम अपने फिलअप कर लेना है। ये जितने भी बने हुए ना, जो भी हैं, ये सारे के सारे आप फिल करोगे, बहुत सारे हो जाएंगे। मतलब कितने आपके बनेंगे ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह कॉलम बनेंगे। प्रॉफिट का, लॉस का, और उसके बाद में प्रॉफिट और लॉस के सबसे आखिरी में लगाना चाहते हैं, सबसे आखिरी कॉलम प्रॉफिट और लॉस का होगा आपका, ठीक है ना। इतना सा काम करके आप हमको दोगे। मंडे से जो भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट करोगे, एग्जीक्यूट करते समय लाइव मार्केट में किसी को कोई भी अगर प्रॉब्लम आएगी तो सीधे हमें Whatsapp करेगा कि हम ये चार्ट देख रहे हैं, फलाना चार्ट है, इसके ऊपर हम जो अपना व्यू बना रहे हैं वो ऐसा है। अगर फंसते हो, रुकते हो, तो आप ये काम करोगे। अब ऐसा नहीं है कि लास्ट क्लास में एक अनवर थे हमारे पास, अनवर ने क्या किया तो वो जो भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं, मतलब अगर कोई स्टॉक देख भी रहे हैं तो वो हमको सेंड कर देना सबसे पहले।
वो टाटा स्टील देख रहे हैं तो हमको सेंड कर दिया कि sir I am watching this chart, जो भी अपनी लैंग्वेज में हम ये वाला चार्ट देख रहे हैं। अब फिर टाटा स्टील को छोड़ दिया, अब मारुति, हम मारुति को देख रहे हैं, क्या करें इसके ऊपर, ट्रेड कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, ये सब नहीं करना है। जो भी चार्ट आपको देखने हैं, एनालाइज करना है, एनालाइज करो। हो सकता है आप चार स्टॉक्स ट्रेड करो, तीन कर ले जाओ और एक ना कर पाओ, क्योंकि थोड़ा हो सकता है कंफ्यूज आपको वो चार्ट कर दे। तो जहां लगेगी कंफ्यूजन फट से हमको चार्ट शेयर कर दो, ठीक है। इतना सा काम आप लोगों को करना है और यही हम लोगों का नेक्स्ट वीक से स्टार्ट हो। चलिए, अभी जितनी भी पढ़ाई वगैरह होनी थी वो सारी हो गई और अब एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा अपना।
नमस्ते सर।
नमस्कार अंशु, बोलिए।
सर ये क्लासेस आपको कहा था मैंने भेजने के लिए सर, आपने भेजा नहीं अब तक रिकॉर्डेड क्लास।
सैटरडे सैटरडे की आपकी क्लास थी ना जो हमने नहीं भेजी थी आपको,
हाँ जी सर।
वह भी आपने कहा था और अभी शाम तक हमको याद रहे, लेकिन चलिए हम सेंड कर देंगे आपको, ध्यान से उतर जाता है अभी। फिलहाल वो सैटरडे की क्लास से और नेक्स्ट वीक जो करना उसका कुछ लेना देना नहीं है, वो हम सेंड कर देंगे, देख लीजिएगा।
ठीक है।
लेकिन जो काम आपको करने हैं वो मेल पर हमने जितने वीडियोस आपको शेयर किए हैं वही काम करेंगे आपके, वो मेन।
ठीक है सर। और सर जो एंट्रीज लेनी है वो चैप्टर नाइन और टेन से देखेंगे ना हम एंट्री?
हाँ हाँ, चैप्टर नंबर नाइन और टेन।
एंट्री।
हम्म।
ठीक है सर। और स्टॉक सिलेक्शन सर क्या है, एक बार आप बता दो।
कितने मेथड्स हमने बताए स्टॉक सेलेक्ट करने के,
सर अब क्लास तो हमने लगाई नहीं थी, जॉब पे थे सर। सर व- अगर उस पे टेलीग्राम पे अगर आप एक बार मैसेज कर दो उसका स्टॉक सिलेक्शन का।
वो हम कर देंगे। वीडियो देख लीजिएगा, वीडियो में हमने बताई है और तीन चार मेथड्स हैं, इजी, सबसे इजी मेथड।
ठीक है सर। सर और एक बार वीडियो सर याद से भेज देना सर।
हाँ sir, good good evening sir, कैसे हैं?
जी अच्छा अच्छा अच्छा।
आज सर मैंने ये आज क्लास थोड़ी सी लेट ज्वाइन की है, मतलब हो गया मुझे दस एक मिनट हुए हैं ना। मैं हॉस्पिटल था थोड़े से काम से, मेरे जहन में वो नाइन थर्टी वाला टाइम था, तो अगर हो सके तो आज की क्लास तो अगर रिकॉर्डिंग मिल जाएगी तब तक तो।
हम्म। अभी जो चीज़ हमने बताई है क्लियर है आप?
मैंने यहाँ से चार्ट से देखा है, जब आपने ये चार्ट बना हुआ था, ये जो आपने बनाया ना, डेट और स्टॉक और नेम, ये जो इनिशियली आपने बताया ना, अ, वो मेरे लेक्चर तो क्लियर हैं जितने भी आपने बताया था ना, कल आपसे बात हुई थी, लेक्चर मैं रिवाइज कर रहा हूँ।
हम्म।
बट ये जो आपने पहले बनाया मुझे दस मिनट हुए हैं ज्वाइन किए, ये आखिरी जो आप बता रहे थे जहाँ पे आपने कहा कि रिहर्सल कैसे करनी है, मतलब एंट्री लेनी है तो उसकी रीजन ये सब कुछ है, मैंने यहाँ से ज्वाइन।
चलिए ठीक है, शेयर कर देंगे।